कर दोस्तों सभी का स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल पे मेरा नाम है संदीप और बे कोलापुर से बोल रहा हूँ जो कि महाराश्ट्रा में आज आपके लिए और एक नया वीडियो हम पेश कर रहे है वर्टिकल चर्नर दस लिटर चर्णर का तो वीडियो में आप पहले ही पेश के आवा था यूट्यूब चानल पे बहुत सारे चर्नर साम बना दे वर्टिकल होरिजॉंटल चर्नर यह जो वर्टिकल चर्नर है इसको आफ नेटिकल चर्नर बोल सकते है नकलता है यानि इसमें आपको पहले के जमानमें में जैसे लखड़े की पिटी आती थी साइड में बरफ नमक जो डाल के एस्क्रिम बना देते तो यह मशीन को उसको कुछ जंजीटी नहीं आपको बरफ बाजार में से नमक लाने की जरूरत नहीं इसको हमने कॉंप्रेसर यूनिट बिटाया हुआ है और यह पूरा डोम को कुलिंग आता है और बहुत ही इजी ओपरेटिंग मशीन है डोम को कुलिंग आने के बाद आप इसमें आपका जो मिक्स है जो आप दूद बनाते है एस्क्रिम दूद वह इसमें डाल के आप डिफरंट जोघंग करके आप इसमें डूद डालके डिफरंट वराइड आप आप सो प्रकार के इसक्रिम इस चीम मजें सकते इसको आमने पूरा है नहां माल कैसा बनता है यह आप अपको दिकएगा इसमें पूरा फ्रोस्टिंग आए हुआ आप देख सकते है इसको हमने पूरा एस tactical ब्लेट दिया हुआ है अभी आप देख सकते हैं मजिन चाल वह सको माइनस 28 डिगरी टेंपरेचर आया हुआ है माइनस 30 माइनस 32 अब आता है आपका अए स्कृम जो यह वह लगबल माइनस 12 से माइनस 14 डिगरी तलिए तक पूरा रिडे हो जाता है इसमें ही आप ड्राइपू सबस्ते ओल सबन सकते हैं सोब कवैंट यहां से बाठाइज पूरा आथा आगा से फिर इसमें आप चार लिटर का बल्क पाटक लिटर का पैक्स एक लिटर का टप ये सब आप इसमें भर सकते कि इसको इसमें यह जो मोडल है यह आभी 10 लिटर वाला मॉडल इसमें हम 5 लिटर से लेके 5 लिटर 10 लिटर 20 लिटर 50 लिटर तक हम एस्ख्रीम मचीन से बनाते हैं तो जैसाब का रिक्वारमेंट है वह इसाब से हम मचीन आपको बनाके डिस्पैच कर देंगे कि यह यह जो दस लिटर वाला मॉडल है अब इसका जो पर बैच है यानि इसमें आप लगबख साथ लिटर डूट डानने के बाद दस लिटर एसक्रिम बनेगा और उसको जो टाइम लगएगा वो लगबख 15 से 20 मिलिट को एक बैच आपका पूरा हो जाएगा यानि लगबख लगन्टे में आप इसमें 30 लिटर एस्क्रिम निकाल सकते हैं कि नीकी घर्टे में पंदरा से दीस मिलिट में आप दस लिटर इसमें बना सकते हैं बहुत ही पाज उसे हमने इसको प्रसक्राइब कर श करीजिंग है जिसमें कंफ और यहीं दूर जाता है आप अगर आपको कुछ भूत का जो बेस है उसका फॉर्मिला भी नहीं मालूम है तो हमारा टेकनीशन आपके जगह पे आके आपको मिल्क का बेस बना के इसमें डालके एसक्रिम निकालके पूरा ड्रायल देगा आपको हम तो आपको टेलीफोनिक में आपको पूरा जानकरी करता है आप यह घर में भी चालू कर सकते और आप स्वीगी जैमेटो यह आपका एड़ोडाइजमेंट करके आप उनको सप्लाइब कर सकते ताकि वह आगे कस्टमर को प्रोवाइड कर सकते हैं कि आल ओवर इंडिया हम डिलिवरी करते हैं और इसका कंपनी का हमारा पॉलिस कर सकते हैं एक साल हमारा मशिन का गैरंटी जेडर साल हमारा कॉंप्रेसर का गैरेंटी आप देख सकते हैं मुशिघों तूसका फिनिशिंग धступते यह दस लिटर वाला है आप मेरे पहले के मीडियो भी सारे चेक कर सकते हैं का कि इसको शिर्फ हमने 16 आप्पेर का फिन लगाया हुआ हुआ है 16 आपेर का फिन लगाया हुआ है शिर्फबस कि और इसका पावर कंजम्शन लगबग आपको एक घंटे में यह 1,5 यूनिट पावर कंजम्चन लेगा देड़ यूनिट इलेक्रिसिटी कंजम्शन जो है वो एक घंटे के लिए यह देड़ यूनिट आपको इलेक्रिसिटी चार्ज होगा बहुत ही भैतर एस्क्रिम निकलता आप मेरा यूटूब चैनल भी चेक कर सकते हैं मैंने वीडियो पेज क्या हुआ है इसमें बहुत ही क् स्क्रिम निकलता है इसमें ड्राइफूड खुरे सब एड कर सकते हैं आप मेरा यूटूब चैनल चैक कर सकते हैं उसमें वीडियो मैंने पेज क्या हुआ है मेरे वीडियो को लाइक किजी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजी अगर आपको कुछ भी कोई-ई-एथ तो आ Thank you very much. 2.0 2.0 3.0 4.0 5.0